बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चैप्टर नंबर नाइन की बात करती हैं। चैप्टर नंबर नाइन है हमारे पास introduction to to coordinate geometry, descriptive geometry. ठीक है, अब हम इसमें किसकी बात करेंगे? Coordinate geometry. Chapter number eight में हमने किसकी बात की थी? लीनियर ग्राफ्स की। ठीक है, अब इसमें हम थोड़ा सा ज्योमेट्री को डिस्कस करेंगे। ज्योमेट्री में हम देखेंगे रेक्टेंगुलर क्या होती है, रेम्बोस क्या होती है हमारे पास, इसके बाद ट्रायंगल क्या होती है, इसके बाद स्क्लाइन ट्रायंगल क्या होती है, आइसोसेलेस ट्रायंगल्स क्या होती है, अभी हम इसकी डिस्कशन करेंगे। ठीक है, चैप्टर नंबर नाइन में सबसे पहले देखें आपके पास चैप्टर नंबर नाइन में नाइन पॉइंट वन इंपॉर्टेंट है, जिसमें हमारे पास एक फार्मूला लगेगा। कौन सा वाला फार्मूला? डिस्टेंस का फार्मूला। डिस्टेंस का फार्मूला हमारे पास क्या होता है? एक होता है हमारे पास x two minus x one plus एक होता है हमारे पास y two minus y one का स्क्वायर। ये हमारे पास दरमियानी फासले का डिस्टेंस का फार्मूला है। एक फार्मूला हमारे पास यूज होगा मिड पॉइंट का। मिड पॉइंट का यार क्या फार्मूला होता है आपके पास? X one plus x two over two comma separated, इसके बाद हमारे पास आएगा y one plus y two over two. हमारे पास ये दो फार्मूले यूज होंगे ज्यादातर, एक होगा डिस्टेंस का फार्मूला, एक होगा हमारे पास मिड पॉइंट का फार्मूला। डिस्टेंस का फार्मूला क्या है हमारे पास? Square root x two minus x one plus y two minus y one की पावर टू। मिड पॉइंट का फार्मूला आपके पास क्या है? X one plus x two over two comma y one plus y two over two. ये हमारे पास है मिड पॉइंट का फार्मूला। लेकिन एमसीक्यूज नंबर वन का जो इनर वाला एमसीक्यूज है वो हमारे पास क्या शो कर रहा है? डिस्टेंस बिटवीन, दरमियानी फासला फाइंड करके बताना है, minus one three three minus one. ठीक है, अब हमारे पास डिस्टेंस का फार्मूला हमारे पास क्या है? देखें डिस्टेंस का फार्मूला आ गया x two minus x one की power two plus y two minus y one की पावर टू। अब देखें, अब यहां पे जो आपके पास एस वाली वैल्यू होंगी, ये हमारे पास एस वन होगा, यहाँ पे वाई वन होगा, यहाँ पे हमारे पास एक्स टू होगा, यहाँ पे हमारे पास वाई टू होगा। और अगर हम नीचे हम बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट वाली वैल्यू एक्स वन, सेकंड वाली वैल्यू वाई वन, यहाँ पे आर वाली वैल्यू क्या होगी एक्स टू, यानी कि कहने का मतलब फर्स्ट वाली वैल्यू को आपने क्या नाम दे देना है एक्स वन का, वाई वन का, सेकंड वाली वैल्यू को आपने क्या नाम देना है एक्स टू का, और यहाँ पे आपने वाई टू का नाम देना है। ठीक है, डिस्टेंस का फार्मूले में हम वैल्यूज ऐसा करते हैं, पुट करते हैं। एक्स टू की जगह देखें क्या है, एक्स टू की जगह लिखा हुआ है थ्री, तो सिंपल आपने थ्री पुट कर देना है माइनस, ठीक है, एक्स वन की जगह क्या आएगा माइनस वन। ठीक है, अब इनको आप ब्रैकेट्स में लिख दें, प्लस वाई टू की जगह देखें क्या आएगा, वाई टू की जगह आएगा minus two minus y one की जगह देखें क्या आएगा वाई वन, वाई वन की जगह आएगा थ्री।
और ब्रैकेट करें क्लोज। यहाँ पे आएगा d is equal to, यहाँ पे आएगा स्क्वायर रूट, यहाँ पे आएगा three minus minus plus one का स्क्वायर प्लस यहाँ पे minus two minus three is minus five का स्क्वायर। डी हमारे पास क्या आ गया, यहाँ पे आ जाएगा फोर का स्क्वायर प्लस फाइव की पावर टू is हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे फोर की पावर टू भी ले लें तो हमारे पास क्या आ जाएगा सिक्सटीन, ठीक है। डी हमारे पास क्या आ जाएगा, जब हम दोनों को प्लस करेंगे तो twenty five plus twenty five plus sixteen six seven eight nine ten eleven, ठीक है। यहाँ पे आ गया हमारे पास वन और यहाँ पे वन कैरी हो गया, तो यहाँ पे हमारे पास जो डिस्टेंस का आंसर आ गया वो हमारे पास आ गया स्क्वायर रूट फोर्टी वन, ठीक है। सेकंड वाले एमसीक्यूज की बात करते हैं। सेकंड वाला एमसीक्यूज हमारे पास क्या है, देखें distance between zero zero and R is minus four minus three. नुकात find करने हैं, zero zero minus four minus three है, ठीक है। जीरो जीरो का मतलब क्या है, यहाँ पे हमारे पास ये होगा एक्स वन, यहाँ पे होगा ये वाई वन, यहाँ पे होगा हमारे पास एक्स टू, ये होगा हमारे पास वाई टू। यहाँ पे हम बात करेंगे ये होगा एक्स वन, ये होगा वाई वन, यहाँ पे होगा ये हमारे पास एक्स टू और यहाँ पे होगा हमारे पास वाई टू। डिस्टेंस का फार्मूला हम पुट करते हैं। डिस्टेंस का फार्मूला क्या है, x two minus x one की power two plus y two minus y one की है हमारे पास स्क्वायर। जब हम वैल्यूज पुट करेंगे तो वैल्यूज में हम क्या लिखेंगे, एक्स टू की जगह क्या आ जाएगा हमारे पास, एक्स टू की जगह आ जाएगा माइनस फोर माइनस फार्मूले का एक्स वन की जगह क्या आएगा जीरो का स्क्वायर प्लस यहां पे हमारे पास ब्रैकेट, ये हम ब्रैकेट कंसीडर करते हैं, माइनस वाई टू क्या है, वाई टू है minus three minus y one क्या है, वाई वन है जीरो का स्क्वायर। डी हमने फाइंड करना है, जब हम इनको सोल्व करेंगे यहां पे आ जाएगा माइनस टू की power two plus minus three की पावर टू। डी हमारे पास क्या हो जाएगा, यहां पे देखें माइनस टू की पावर टू का मतलब क्या, माइनस टू की पावर टू का मतलब है minus four multiply by minus four is equal to minus minus plus four four the sixteen, हमारे पास क्या आ गया प्लस सिक्सटीन। माइनस टू की power two is equal to minus three multiply by minus three is equal to आ गया नाइन, यहाँ पे होगा सिक्सटीन प्लस नाइन हो गया। डी हमारे पास क्या आ गया ट्वेंटी फाइव। अगर हम ऐसा करें ट्वेंटी फाइव के फैक्टर बनाते हैं, फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव, तो हम इसको लिख सकते हैं फाइव की पावर टू स्क्वायर स्क्वायर से कैंसिल, डी हमारे पास क्या आ जाएगा फाइव, तो जिसका करेक्ट आंसर है वो हमारे पास क्या आ जाएगा सी, ठीक है।
थर्ड वाले एमसीक्यूज की बात करते हैं। थर्ड वाला एमसीक्यूज है हमारे पास distance between zero minus five, यहाँ पे हो जाएगी ये हमारे पास एक्स वन, ये हो जाएगी वाई वन, यहाँ पे हो जाएगा एक्स टू, यहाँ पे हो जाएगी वाई टू, यहाँ पे हमारे पास एक्स वन वाई वन, यहाँ पे हो जाएगा x two y two. Distance का फार्मूला हमारे पास क्या है जी, d is equal to x two हमारे पास क्या है जीरो माइनस एक्स वन हमारे पास क्या है माइनस फाइव का स्क्वायर, और यहाँ पे ब्रैकेट लगाना भूलना नहीं है, प्लस वाई टू आपके पास क्या है जीरो माइनस वाई वन क्या है minus five x one, sorry यार वैल्यूज गलत पुट कर दिया लगता है। एक्स टू आपके पास क्या है जीरो, एक्स वन आपके पास क्या है, एक्स वन है जीरो, ये सारा जीरो है, ठीक है। यहाँ पे स्केयर नहीं है, यहाँ पे स्केयर है, ठीक है। D is equal to आ गया हमारे पास, ये देखिए सारी वैल्यू जीरो का स्केयर हो गई, प्लस माइनस माइनस इधर हो गया हमारे पास, इसको जब हम ये ये सॉरी यार ये स्केयर है, ये वाला, ये ये माइनस वन की माइनस माइनस इधर हो गया हमारे पास माइनस माइनस प्लस फाइव का स्केयर। डी हमारे पास क्या आ गया, इधर आ गया हमारे पास फाइव की power two is twenty five, यहाँ पे आ गई हमारे पास five multiply by five is equal to five का स्केयर, ये स्केयर स्केयर से cancel, five is your answer, ठीक है। अब देखें नेक्स्ट वाले एमसीक्यूज की बात करते हैं। नेक्स्ट वाला एमसीक्यूज हमारे पास इंतहाई इंपॉर्टेंट तरीन एमसीक्यूज है। If three points lie on the same line, अगर तीन नुक्ते, एक ये नुक्ता है, अगर ये एक ये नुक्ता है और अगर एक ये नुक्ता है, थ्री पॉइंट्स है ना, अगर ये एक ये पॉइंट है, एक ये पॉइंट है, तो एक ये पॉइंट है। If three points lie on the same line, if ये ये if the three points lie on the same line then these points are called, तो इन पॉइंट्स को क्या कहते हैं? अगर तीन नुक्ते वन टू थ्री तीन नुक्ते एक ही लाइन पर या एक ही खत पर वाकिया हो तो वो क्या कहलाते हैं? उनको हम कहते हैं कोलिनियर पॉइंट्स। तो नॉन कोलिनियर क्या होते हैं? जो एक लाइन पे मौजूद ना हो। फॉर एग्जांपल ये देखें, ये भी तो एक लाइन पे मौजूद नहीं है, तो इनको हम क्या कहेंगे? Non collinear. जो एक ही लाइन पे मौजूद हो उनको हम क्या कहेंगे? कोलिनियर। पैरेलल लाइंस क्या होती हैं? पैरेलल लाइंस बिल्कुल एक दूसरे के पैरेलल होती हैं, ठीक है। अनपैरेलल क्या होती हैं? बिल्कुल एक दूसरे के अनपैरेलल नहीं होती, जो एक दूसरे के बराबर नहीं होती, ठीक है। अब हम इसको कोलिनियर ये देखें, ये हमारे पास क्या है? अब एक line I P Q R are collinear points, क्योंकि तीन नकात एक ही लाइन पे लाई कर रही हैं, ठीक है। यहां पे ये देखें नॉन कोलिनियर का मतलब क्या है? A B C are non collinear points, ये एक लाइन पे लाई नहीं कर रहे।
अभी देखें parallel lines, these lines are equally far apart, ये दूसरे के बिल्कुल बराबर होती हैं। नन पैरेलल लाइंस का मतलब ये बिल्कुल बराबर नहीं होती, ठीक है। इसके बाद हम फिफ्थ वाले एमसीक्यूज की बात करते हैं। फिफ्थ वाला एमसीक्यूज है आ ट्रायंगल is format. जो ट्रायंगल है हमारे पास वो नन कोलिनियर क्यों होती है, एक मुसल्लस गैर हमनकात क्यों बनाती है? Because there is no lie in one line, वो एक लाइन पे लाई नहीं करती, ठीक है। ये देखें ट्रायंगल एक, अगर हम ये एक ट्रायंगल यहां से शुरू करते हैं, ये देखें ये देखें, ये हमारे पास होगी एक ट्रायंगल, ठीक है। ये तो एक लाइन पे लाई नहीं करती, तो इसका मतलब क्या है कि ये नन कोलिनियर पॉइंट्स पे लाई करती है। तो और इनके नन कोलिनियर पॉइंट्स कितने हैं? इनके नन कोलिनियर पॉइंट्स आपके पास है तीन है, वन टू एंड थ्री। ये हमारे पास हो गए नन कोलिनियर पॉइंट्स, ठीक है। ये देखें, ये अगर ट्रायंगल ए बी सी है, एक ये है हमारे पास, एक ये पॉइंट है और एक ये नन कोलिनियर पॉइंट्स है। A triangle is figure out by three line segment joining three non collinear points. Collinear का मतलब क्या है? जो एक ही लाइन पे तीन नकात लाए करते हैं। नन कोलिनियर का मतलब क्या है? जो एक लाइन पे लाए नहीं करते, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट एमसीक्यूज की बात करते हैं। बड़ा ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है। A triangle having two equal sides is called. एक मुसल्लस जिसके दो अजला की लंबाई बराबर हो, एक ट्रायंगल जिसके दो अजला की लंबाई बराबर हो उसको हम क्या कहते हैं? स्क्लाइन ट्रायंगल, मुख्तलिफ अजला मुसल्लस, right angle triangle, equilateral triangle, isosceles triangle, मुतवाज़िल साकीन मुसल्लस। आप देखें मुख्तलिफ अजला मुसल्लस, सकलाइन ट्रायंगल क्या होती है? देखें मुख्तलिफ अजला मुसल्लस जिसके, मैं इधर लिख देता हूं, जिसके तीनों अजला मुख्तलिफ हों, बराबर ना हो। For example scalene triangle, saline sorry scalene, ये ये और ये, ये भी एक ट्रायंगल है, ये ये और ये भी एक ट्रायंगल है। यानी कि मुख्तलिफ अज़ला मुसल्लस एक ऐसी मुसल्लस है स्कलाइन ट्रायंगल जिसके तीनों अज़ला मुख्तलिफ हों, वो हमारे पास स्कलाइन ट्रायंगल मुख्तलिफ अज़ला मुसल्लस कहलाती है। राइट एंगल ट्रायंगल क्या होती है? जिसके दो अज़ला आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, वो हमारे पास कायमतुल जाविया मुसल्लस कहलाती है। एक ये लाइन और एक ये लाइन और एक ये होता है इसका एक परपेंडिकुलर, और इसमें जो एंगल बनता है वो नब्बे डिग्री का होता है, ठीक है। इक्विलैटरल ट्रायंगल मसाविल अज़ला मुसल्लस जिसके तीनों अज़ला बिल्कुल बराबर हों, वो हमारे पास इक्विलैटरल ट्रायंगल कहलाती है। यानी कि जो आपके पास ये एंगल है, ये वाला एंगल है, ये वाला एंगल है, तीनों इक्वल हो, ये हमारे पास इक्विलैटरल ट्रायंगल कहलाती है। और लास्ट में आइसोसेलाइज, आइसोसेलाइज लफ्ज है, ये मतसावी अल-सकीन मुसल्लस। आइसोसेलाइज ट्रायंगल क्या होती है? ऐसी ट्रायंगल जिसके दो साइड्स इक्वल हो, वो हमारे पास आइसोसेलाइज ट्रायंगल कहलाती है। ये कैसी होती है? ये इस तरह की होती है ये, ठीक है, एक ये इजला और एक ये जिला, ये दोनों क्या होते हैं? बराबर होते हैं। क़ायमतुल ज़ाविया मुसल्लस क्या होती है? जिसका दो साइड्स आपस में परपेंडिकुलर होती हैं और एक नब्बे डिग्री का एंगल बनाती हैं। इक्विलैटरल ट्रायंगल हमारे पास क्या होती है? ऐसी ट्रायंगल जिसके तीनों इजला बराबर होते हैं। आइसोसेलाइज ट्रायंगल क्या होती है? जिसके दो इजला बराबर होते हैं। हमसे पूछा भी क्या गया है? S a triangle having two equal sides is called, एक ऐसी मुसल्लस जिसके दो इजला बराबर हों आइसोसेलाइज ट्रायंगल कहलाती है वो, ठीक है। अब देखें स्क्लाइन ट्रायंगल क्या है? जिसके तीनों इजला बराबर नहीं होते। राइट एंगल ट्रायंगल क्या होती हैं? जो दो लाइंस आपस में परपेंडिकुलर बनती हैं वो हमारे पास कायमतुल जाविया मुसल्लस कहलाती है। इक्विलैटरल ट्रायंगल क्या होती हैं? जिसके तीनों साइड्स, तीनों इजला हमारे पास क्या होते हैं? बराबर होते हैं। और आइसोसेलाइज ट्रायंगल क्या होती है? जिसके दो, ये देखें, ये सारा अजला और ये सारा इजला क्या होता है? बिल्कुल बराबर हो, ये हमारे पास आइसोसेलाइज ट्रायंगल कहलाती है। नेक्स्ट एमसीक्यूज की बात करते हैं। A triangle having no equal sides, ऐसी मुसल्लस जिसके तीनों इजला बराबर ही नहीं होते, तो कौन सी मुसल्लस कहलाती है? देख के बताएं जरा। स्क्लाइन ट्रायंगल है, आइसोसेलाइज ट्रायंगल है, इक्विलैटरल ट्रायंगल। अभी मैंने आपको बताया है कि ये जिसके तीनों इजला बराबर नहीं होते स्क्लाइन ट्रायंगल कहलाती है। मैं दिखा भी देता हूं आपको, ये देखें आइसोसेलाइज ट्रायंगल, इक्विलैटरल ट्रायंगल, ठीक है। अब हम बात करते हैं चैप्टर नंबर एट। हमारे पास यार ये जो एमसीक्यूज है ना, बड़ा इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, ये थ्री टाइम्स पास्ट पेपर में रिपीट हो चुका हुआ है। क्वाड्रिलेटरल, एक चकोर, चकोर, चोर नहीं चकोर, एक चकोर जिसका हर जाविया नब्बे डिग्री का हो क्या कहलाता है? पैरेललोग्राम, ट्रेपीजियम, रेक्टेंगुलर या रम्बस। अब देखें पैरेललोग्राम क्या होती है। पैरेललोग्राम हमारे पास एक ऐसी शेप है जिसकी दो साइड्स पैरेलल होती हैं लेकिन वो लेंथ में हमारे पास इक्वल होती हैं, ठीक है। मैं अगर आपको एक पैरेललोग्राम बना के दिखाऊं जिसकी दो साइड्स, एक ये साइड और एक ये साइड, एक ये वाली साइड और एक ये वाली साइड्स, ये आपस में क्या होती हैं, लेंथ में इक्वल होती हैं। और इनके जो ऑपोजिट एंगल है, एक ये वाला एंगल और इसके ये जो ऑपोजिट एंगल है, ऑपोजिट साइड साइड्स are parallel. अगर ये एक एंगल ए पे है तो यहाँ पे भी जो एंगल होगा वो भी ए ही होगा। अगर एक ये एंगल बी पे है तो ये साथ ये भी जो एंगल होगा ये भी हमारे पास फिर बी पे ही होगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? ठीक है, पैरेललोग्राम एक ऐसी डायग्राम होती है, parallelogram is a flat shape with opposite sides parallel, opposite sides are equal in length. ठीक है, पैरेललोग्राम की जो दो एंगल्स हैं वो इक्वल होते हैं और लंबाई में बराबर होती हैं। ट्रेपीजियम क्या होती है? ट्रेपीजियम हमारे पास एक ऐसी शेप है, trapezium is a four sided flat shape. इसकी चार साइडें होती हैं। फॉर एग्जांपल एक ये साइड है, एक ये साइड है, ठीक है, एक ये साइड होती है और एक इस तरह से ये साइड होती है। ठीक है, और यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन लाई करती है। ठीक है, एक इसकी ये लेग है, एक इसकी ये लेग होती है। इसको हम क्या कहते हैं, ये हमारे पास बेस होती है, ये भी हमारे पास बेस है। ठीक है, ट्रेपीजियम हमारे पास four sided flat shape with straight side that has a pair of opposite sides parallel, यानी कि एक ये वाला साइड, एक ये वाली साइड, एक ये वाली साइड और एक ये वाली साइड तो पैरेलल है, और यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन का लंबाई है, स्ट्रेट लाइन है। ठीक है, ये हमारे पास ट्रेपीजियम होती है। रेक्टेंगुलर क्या होता है? रेक्टेंगुलर की ही बात हम कर रहे हैं, ऐसी चौकोर जिसका हर जाविया नब्बे डिग्री का हो, ये बिल्कुल स्ट्रेट होती हैं। ठीक है, और हर एक पे कौन से एंगल बनाते हैं, नब्बे डिग्री का। दो लाइन जब आपस में स्ट्रेट्स हैं इस तरह से, ए उनका जो ओरिजिन है वो एक ही पॉइंट है, जो उनका मबदा है वो एक ही पॉइंट है, और इनके दरमियान बनने वाला जो एंगल है वो नब्बे डिग्री का है। तो जब हम यहाँ पे भी एक स्ट्रेट लाइन, यहाँ पे भी एक स्ट्रेट लाइन लगा देंगे तो इनके दरमियान जो बनने वाला एंगल होगा वो हमारे पास होगा नब्बे डिग्री का। और रैम्बोज क्या होती है? रैम्बोज हमारे पास जिसकी हमारे पास चारों साइडें क्या हों, इक्वल हों, but not in rectangular shape. एक ये वाली साइड, एक ये वाली साइड, एक ये वाली साइड भी लगा सकते हैं, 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 एक ये वाली साइड भी लगा सकते हैं और एक ये वाली साइड भी लगा सकते हैं। यानी कि रैम्बोज हमारे पास, rhombus is a flat shape with four equal straight lines और rhombus is like a diamond. ये हमारे पास क्या होता है, एक डायमंड की शेप तरह का भी होता है। ठीक है, लेकिन हम बात कर रहे हैं किसकी है, quadrilateral. A quadrilateral having each equal angle to ninety degree, एक चौकोर जिसका हर जाविया नब्बे डिग्री का हो, ये हमारे पास रेक्टेंगुलर होती है। मैं इसको शेप दिखाता हूँ। ये हमारे पास आई पैरेलल, पैरेललोग्राम। ये वाली साइड देखें, ये वाली साइड देखें, ये वाली साइड देखें और ये वाली साइड भी देखें। जब भी किसी भी पैरेलल को आधा किया जाएगा तो हमारे पास दो राइट एंगल ट्राइंगल बनेंगी, सॉरी दो ट्राइंगल बनेंगी, राइट एंगल ट्राइंगल नहीं। ये हमारे पास आ गया ट्रेपीजियम, ये हमारे पास आ गया रेक्टेंगुलर और ये हमारे पास आ गया रैम्बोज। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास कंप्लीट होते हैं इनर वाले सारे के सारे एमसीक्यूज। अपने अपने वालिदैन का बहुत ज्यादा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।